तो आप लोगों ने देखा था मेरी लास्ट व्लॉग में कि हम लोग कैसे बैंगलोर से कुलकाता पहुंचे थे तो आज का दिन ही हम लोग सुबह पहुंचे थे और अभी है शाम और अभी हम लोग निकल चुके हैं तो आज दुकाने सारे बद्ध हैं क्योंकि यहाँ पे एक पूजा चल रही है जैसे हम लोग का पारा बोलते हैं हम लोग जिसको तो उसी में तो चलिए फटा फट चलते है और देखते हैं तो अभी टोटो लेंगे हैं हम लोग जा रहे हैं सामने थोरा सा मार्केट घूमने के लिए और Celtic का अंन्ग्रोय करने के लिए थोड़े लौक के साथ बने रही है और देखते रही है माइंड बटर झाल झाल की है खुषप प्राइज कर असे सिर्फ कर दूआ नियुक्या भागान के काल भी घुट रही है गखाट्था मुट्टक्टा का अगाग हैं भी तो मुट्ट्ट जो मुट्ट्ट पर देलिए जो कॉम्च तौंस कांग या तक रहे हैं जो आएं भी जारें गोरा भज़ाए जर बाग रोई हाली के बाद देखिये, हम लोग अभी है टोटो में टोटो सा भी जा रहे है तो रिखता इते ये ये चीडिए खाले ना ना बैटरी देखिये तो ये हम लोग पहुंच गए है गोरा बजार के बहुत ही पास और ये देखिये एक पार्क है इदर जहां बहुत धीर है एक चोटा-खोटा मंदिर भी है ये देखिये यहां खाने का बहुत सारे दुकान है ये चॉप काटलेट्स पेमस रोल काटिकोल मतन रोल ये देखिये जील ये शुंदर जील तरह है ये देखिये कराटे सिकरा है तरह है ये शुंदर जोर जील लगा साथ है तो ये देखिये गोरा बजार का एकदम सेंटर में मैं खड़ी हूँ ये सामने पूरा स्टेट आजाने से पूरा मार्केट है और बहुत ही वरा वरा सारी का दुकान है सब कुछ है मिल जाएगा आप यहां पे और इस तरफ भी दुकाने है तो ये एक बहुत ही वरा मार्केट है दमदम गोरा बजार तो हम लोग घर के पासी है यहां पे पूजा चल रही है शितला मा की पूजा चल रही है तो उसी को देखने के लिए आया है तो इस सुबे से आज बहुत गाना वाना चल रहा था तो अभी हम लोग आया है उसको देखने के लिए तो चलिए अंदर फटाफट चलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं तो यह रही मा शितला देवी जो मा दुर्गा की एक रूप है और बहुत ही खुबसुरत मूर्ती है देखें बहुत ही प्यारा सा लग रहा है जो काफी अच्छा लगा मा शितला चीकी दर्शन करते हुए तो आज है संडे और अभी शाम हो गई है करीबन चार सरेचार बज़रे होंगे और हम लोग निकल चुके हैं एक बहुती खास मार्केट देखने के लिए वो है गुरिया हाट तो मां का भी बहुत बन किया की गुरिया हाट जाएंगे बहुत दिन हो गए नहीं गए तो काफी दूर है हम लोग तो रहते हैं कोई खाली VIP रोड और गोरिया हाट एकदम साउथ के दरफ है तो हम लोग कैब ले चुके हैं और अभी निकल चुके हैं और आज संडे इवनिंग है पता नहीं कितना क्या होगा क्या भीर हो सकता है नहीं तो बंद भी हो सकता है कुछ दुकान है या मार्केट क्यूंकि संडे क यूजरी इस प्लानेक तो बंद रहता है अब गोरिया हाट का पता नहीं तो चलिए जा के पता करते हैं और देखते हैं कैसा है मार्केट तुरा बहुत हिंजा करेंगे घूमेंगे फिर वापस आजाएंगे तो चलिए कॉलकाता को देखते हुए आगे बढ़ते हैं अब व कर दो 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 कर झाल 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 बहतरीन कोलकता का शहर बहुत ही खुबसूरा चारो तरफ लाइटिंग और इस सिटी ऑफ जॉय सची में हैं सिटी ऑफ जॉय ऑल्वेज विट पॉजिटिव वाइब्स गुड वाइब्स तो देखिए तुरा शाम भी अराम से पूरा वैदर को ठंडा कर देता है तो काफी फेमस यह बिल्डिंग है सामने और साइन सिटी भी है बगल में तो काफी अच्छा लग रहा है पुराने कुछ यादे वापस आ रही है बच्पन में आये थे साइन सिटी दिखूमने मुमी पापा के साथ तो बहुत ही ख कि अ तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग पहुँच चुके हैं फाइनली गोडिया हाट मार्केट और यह देखिए चारो तरफ है दुकाने बंद क्योंकि आज है संडे जो मैं डाउट कर रहे थी शायद कुछ दुकाने बंद हो सकती या क्या है लेकिन यहाँ पे जो में जो स्ट्रीट मार्केट होती है वो बहुत सारे जगा बंद है तो जो कुछ भी मिला हम लोग वही अभी देख रहे हैं लेकिन देखिए में में बहुत सारे दुकाने बंद है तो हो गया है बड़ा लॉस क्योंकि मैंने सचा था गुरीया हम जाएंगे थोरा सा एंजॉइ करेंगे थोरा बाच शांपिंग भी पर गया है क्योंकि मार्केट आधा तो भंद है तो चलिए देखते हैं जितना क्या खुला है आप लोग को में दिख सिकता आपको बहुत कुछ मिल जाएंगे यहां पे और काफी फैमस से ज्वेलरी के मेर्ली जॉरी जो इसको ढूनने के लिए मैं यह आई थी लेकिन यहाँ हम दूकाण बंध है जहां मैं ढून रही थी और यहां को क्रॉकरीज मिल जाएगा जैसे एक जहां पे सिर्फ क्रॉकरीजी मिलता है और यह देखिए आपको यहां से से इतना सुन्दर सुन्दर कुर्ता चुरीदार पूरा सेट आपको बहुत ही कम दाम में मिल सकता है तो ऐसा नहीं है कि आपको हर वक्त ब्रैंडेडी पहना परे आप लोग इन लोगों को भी सपोर्ट कर सकते हैं यह लोकल वेंडर्स है इन लोगों को भी कुछ खरिद के आप लोग सपोर्ट कर सकते हैं तो हम लोग भी वही कोशिश कर रहे थे तो मां भी कुछ देख रही थी खरिदने के लिए तो चलिए फटा-फट अभी मार्केट को थोड़ा एंजॉय करते हैं उनकी बह तो बहुत घूम लिए गर्मी में ज्यादा घूम नहीं सकते हैं और जैसे कि मैंने कहां बहुत सारी शॉप्स भी बंद है तो वह वाइपस नहीं मिल रही है जो गोडियाहट में यूजियली मिलती है तो अभी हम लोग पहुँच गए हैं बाहर जस्ट मार्केट के थोड़ बाहर ही है और यहां पर एक फुचका वाला हम लोगो मिल गए है दिकोलकाता फेमस फुचका डारिकली फाम गोडियाहट जो मैं मिस नहीं कर सकती है मैं बोल सकती हूं कि इसाए दो शाल बाद में आज खाऊंगी फुचका क्योंकि पानी पूरी आप गोलकपे तो मिलते ही बैंगलोर में लेकिन यह जो अथेंटिक जो यह फुचका का फ्लेवर है निम्बू और इमली और घुबनी के साथ वो कुछ अलगी होती है तो देखते ही देखते है आज का व्लाग में यहीं पर इंट करूंगी और मैं अभी वेट करनी हो कैप का तो हम लोग क्याब आने वाला है कुछी दिर में तो यह एक बस्टेंड है आप देख सकते हैं सारे बसे आ रहे हैं और वो जो बस आपको दिख रही है ब्लू गलर की तो थर्टी फोर दूशो चो तरीश वो काफी एक फेमस और काफी सारे मेमरीज है मेरा इस बस में क्योंकि मैं जब कोलकता रहती थी तो मैं इसी बस से ट्राइवल करती थी बहुत सारे टाइम्स मेरे घर के जस्ट बगल में ही इसका बस्टेंड है तो देखके बहुत ही अब मिलते हैं एक नए व्लोग में तिल रेंड किप वाचिंग माइन बटर बाई